नमस्कार दोस्तों, कैलेंडर आउट हो चुका है 2024 और 25 के जितने भी अपने मेजर बैंक एग्जाम्स हैं ना, जो IBPS कंडक्ट करवाता है उनका। 16 जनवरी को जनरली होता है, कई बार 15 को भी हो जाता है। आज अपने 15 को ही हो गया, घंटे भर पहले ही हुआ था। उस टाइम मैं क्लास ले रहा था, बच्चों को दिखाया भी था। अलग से वीडियो करके सबको बता देता हूँ कि डेट्स क्या क्या है। डेट्स में कोई बहुत इस साल के कंपैरिजन में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। मेन जो अपना कार्यक्रम है जाके अगस्त में ही स्टार्ट हो रहा है, उससे पहले कोई IBPS का कोई मेजर एग्जाम नहीं होने वाला है ना। तो आरआरबीज की बात करें, आरआरबीज में स्केल वन माने पीओ और ऑफिस असिस्टेंट माने क्लर्क की बात करें तो इन दोनों के प्री की डेट्स एक साथ लिखी और वो डेट है तीन अगस्त, चार अगस्त और दस अगस्त, फिर सत्रह अगस्त, अठारह अगस्त। क्या क्या हुई, पूरा का पूरा लगभग अगस्त कवर कर लिया। तीन अगस्त, चार अगस्त, दस अगस्त, आपके सत्रह अगस्त, अठारह अगस्त। ये तो आपकी आरआरबी पीओ और आरआरबी क्लर्क की प्री की। अब इन्होंने बताया नहीं कि कौन सी क्लर्क की है कौन सी पीओ की है, एक साथ इकट्ठी करके लिख दी। मेंस की डेट में इन्होंने पीओ की मेंस की डेट बताई उनतीस सितंबर, उनतीस सितंबर, सितंबर के बिल्कुल एंड में। और आरआरबी क्लर्क मेंस की डेट बताई छह अक्टूबर को, अक्टूबर में इनिशियली छह अक्टूबर RRB clerk mains, RRB PO mains उनतीस सितंबर, उनतीस सितंबर। अब यही अपने आईबीपीएस क्लर्क और आईबीपीएस पीओ की बात करें तो आईबीपीएस क्लर्क का भी जो प्री का एग्जाम है वो अगस्त में ही है, वो एंड ऑफ अगस्त है। चौबीस, पच्चीस, इकतीस, तीन तारीख रखी है, twenty fourth, twenty fifth and thirty first अगस्त। तो अगस्त पूरा पैक्ड है यार, एक भी हफ्ता वीकेंड का आपका नहीं बच रहा है। सारे सैटरडे संडे पूरी तरह से जैम पैक कर दिए इन्होंने पूरी तरीके से। इसकी मेंस की बात करें तो तेरह अक्टूबर को मेंस का एग्जाम, मतलब गैप बढ़िया दे रहे हैं, ये अच्छा गैप दिया इन्होंने। पीओ की बात करें तो पीओ थोड़ा लेट है, अक्टूबर में इन्होंने पीओ रखा है आराम से उन्नीस और बीस अक्टूबर को आईबीपीएस पीओ प्री, ठीक है जी। मेंस की बात करें तो नवंबर के एंड में तीस नवंबर, तीस नवंबर को मेंस रखा है। एसओ के लिए कोई भरता है स्पेशलिस्ट ऑफिसर के लिए तो बता देता हूं, उनका काफी लेट है। उनका एसओ का जो प्री है वो नौ नवंबर को है और एसओ का जो मेंस है वो चौदह दिसंबर। ये सबसे लेट, सबसे लेट एसओ वाला ही है कार्यक्रम। <coughs> अब सर इसका क्या करें हम? देखो इससे दो चीजें हो सकती है। एक तो जो अभी तैयारी कर रहे हैं वो तो ये सोच रहे होंगे सर हमें तो जरूरत ही नहीं है इसका, इसका करके हम क्या करेंगे, हमारे तो या तो आईबीपीएस पीओ आईबीपीएस क्लर्क का जो आएगा उसमें हो जाएगा, एसबीआई पीओ का दे रखा है या उसमें हो जाएगा, एसबीआई क्लर्क की तैयारी कर रहे हैं उसमें हो जाएगा। बहुत सही एटीट्यूड है।
आपको इस चीज़ पे ध्यान देने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बस बैक ऑफ द माइंड कम से कम ये पता रहे कि वो सीईटी का जो टेंशन था वो तो खत्म हुआ। काफ़ी बच्चे सोच रहे थे कि यार कहीं ऐसा ना हो जाए इस साल सीईटी वीटी लग जाए, तो देख लो भाई कैलेंडर आपके सामने है, कोई सीईटी नहीं कोई पीटी नहीं, सिंपल सी बात है, है ना, नॉर्मल तरीके से होगा। बट अपने इस पे फोकस ही करें अपने। अब ये उन बच्चों के लिए जो स्पेसिफिकली 2024 को ही टारगेट करने वाले हैं कि सर हमारा तो जो टारगेट ईयर है वो 2024 वाला ही है। उनके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये सीखने के लिए कि पेपर तो जाके अगस्त में होगा, अभी चल रही है जनवरी, जनवरी का भी आधा, तो जनवरी आधा बचा है आपका, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, साढ़े छह महीने किसी भी पेपर के स्टार्ट होने से पहले, साढ़े छह महीने। अब ज़्यादातर जो आपका कंपटीशन है, जो जनता है, वो अब सो जाएगी, वो करेगी अब चिल कि अब सर कोई तगड़ा नोटिफिकेशन भी नहीं है, कोई कुछ है भी नहीं, आराम आराम से पढ़ेंगे। और जो सीरियस बच्चे हैं ना, वो अब लगेंगे सही तरीके से कि यार ये छह महीने ऐसे धुएँ निकाल दूँगा ना, ऐसी तैयारी कर दूँगा, ऐसे गायब होके पढ़ाई करूँगा ना कि जब वो छह महीने के बाद जब वो हाइबरनेशन वाले मूड से बाहर आएँगे ना, अलग इंसान बन के आएँगे। क्योंकि मैं आपको ये कैलेंडर से भी आपको पता चल रहा है, नहीं रियलाइज कर पा रहे तो एक सच्ची बात शेयर कर रहा हूँ, एक बार पेपर का सीजन स्टार्ट होता है ना तो सांस लेने का मौका नहीं मिलता है, फिर फिर उसके बाद कोई बहुत ज़्यादा तैयारी नहीं हो पाती है। अगस्त पैक रहेगा, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक, इसमें S B A P O, S B A clerk भी आएँगे, इसमें छोटे मोटे और रिक्रूटमेंट्स भी आएँगे, तो दिसंबर तक तो ऐसा पैक्ड रहेगा कि सांस लेने का भी टाइम नहीं होगा। तो ये जो इनिशियल छः साढ़े छः महीने है ना, इसमें जितनी जान लगा के बढ़िया तरीके से पढ़ाई कर सकते हो, जो 2024 को टारगेट कर रहे हैं वो कर दो। ज़्यादातर बच्चों की क्या कहानी होगी, एक तो एक जब ये इनका नोटिफिकेशन आएगा, आरआरबी का जब नोटिफिकेशन आएगा ना, आई थिंक डेढ़ महीने पहले आता है, रफली डेढ़ महीने पहले के अराउंड, तब जगेंगे क्या अरे भाई पढ़ाई करनी है अब, तब तक बहुत लेट हो जाएगा। यही सही समय पढ़ाई स्टार्ट करने का, ठीक है जी। और अगर आप अच्छे से डिटेल में में प्रिपेयर करना चाहते हो, हमारा यूट्यूब तो हमेशा आप लोगों के लिए ओपन है, फ्री टू मतलब यूटिलाइज है आप लोगों के लिए। प्लेलिस्ट तगड़ी से तगड़ी बन रखी है, मेंस की, प्री की, दोनों की, वो कर सकते हो। बाकी अगर आप पेड में कर सकते हो तो अफोर्ड कर सकते हो, क्योंकि हमारे जितने भी कोर्सेज है, इवन हमारा सब्सक्रिप्शन भी आप बाकियों से कंपेयर करके देख लो, बाकी सारे बड़े बड़े प्लेटफॉर्म, छोटे मोटे जो भी प्लेटफॉर्म से पेड का जो भी, उनके साथ हमारे प्राइसेस कंपेयर करके देख लो, आपको पता चल जाएगा अपने आप, बोलने वाली बात नहीं है। वो आप खरीद सकते हो। हमारा मम्मी सब्सक्रिप्शन है, ऑल एक्सेस एनुअल सब्सक्रिप्शन है, क्वांट रीजनिंग दोनों के लिए। इसमें क्या होगा कि जितने भी कोर्सेज अभी तक हुए हैं उन सब का एक्सेस तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, बाकी परचेस से एक साल तक जो भी नया कोर्स भी आएगा उसका भी कंप्लीट एक्सेस आपको मिल जाएगा। और अगर आप ये खरीदते हैं तो आप मेरे को डायरेक्ट मेरे टेलीग्राम आईडी या व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके बोल सकते हैं कि सर मैंने ये आपका मम्मी सब्सक्रिप्शन खरीदा है, अब आप हमें गाइड कीजिए कि कैसे कैसे हमें कितने कितने टाइम में कैसे कैसे कंप्लीट करना है। तो मैं पर्सनली गाइड करता हूँ बच्चों को, स्पेशली मम्मी सब्सक्रिप्शन वालों को बताता हूँ कि कैसे इसका यूटिलाइजेशन किया जाए, कितने कितने टाइम में क्या क्या किया जाए। तो वो एक अच्छी चीज़ है अगर आप अफोर्ड कर सकें। अभी कोड भी चल रहा है V T twenty, V for violet, T for T V two zero twenty, VT20 capital में रखते हुए बिना किसी स्पेस के VT20 use करके 20% ऑफ भी मिल जाएगा। आई थिंक सत्रह सौ अठारह सौ रुपए का ही पड़ेगा, बहुत ज्यादा नहीं होते सत्रह सौ अठारह सौ रुपए आज के टाइम में। तो ये आप कर सकते हो। अब टेस्ट सीरीज के लिए गाइडली का हमेशा मेरा सबसे पहले सजेशन होता है कि आपने कुछ नहीं खरीद रखा है तो गाइडली का खरीदो। गाइडली में कोड लगाओ virtuous, उस पर आपको मिलेगा सीधा डिस्काउंट। और टेस्ट सीरीज एक अच्छी होनी बहुत जरूरी है। अब ऐसा है कि सर एक से ज्यादा अफोर्ड कर सकते हैं तो देन आपके ऑलिव बोर्ड ऑप्शन में आ जाता है, आपके टेस्ट जोन ऑप्शन में आ जाता है, ये सब भी आप यूज कर सकते हैं। करंट अफेयर्स के लिए अफेयर्स क्लाउड का एनुअल सब्सक्रिप्शन, वहां पर भी अपना कोड virtuous काम करेगा, सीधा आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो ये सारे सजेशंस मेरे हैं वन टू वन, ठीक है। तो अगर सीरियस हो 2024 को लेके तो आज से ही प्लानिंग करना स्टार्ट करो कि आगे बचे हुए साढ़े छह महीने कैसे अपने को फतेह पानी है, किस तरीके से इस पूरे सिलेबस को या फिर इन एग्जाम्स में कैसे अपने को महारत हासिल करनी है। तो उसके लिए मेहनत इन छः साढ़े छः महीने में करनी पड़ेगी, आखिरी के डेढ़ दो महीने करने से कुछ नहीं होता, ठीक है। चलो now that's all for today session. Radhe Radhe.